अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 16। नाम है Bedi से interview. नाम सुनकर आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये जो चैप्टर है वो एक क्या है, Interview है। Interview किसे कहते हैं आप सभी लोग जानते होंगे। किसी भी मौजू पर यानी कि किसी भी टॉपिक पर सामने वाले व्यक्ति के बारे में चंद सवालों के ज़रिए या फिर बातचीत के दौरान उसके काबिलियत और तरक्की के बारे में जानकारी हासिल करना क्या कहलाता है, Interview कहलाता है। और देखिए आप लोग यूपीएससी, बीपीएससी, आईबीपीएस, इसमें क्या होता है, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम पास कर कर स्टूडेंट जाते हैं क्या देने, Interview देने। उसमें उनकी काबिलियत को देखी जाती है, उनसे सवाल पूछकर उसके ऊपर नीचे पहनावों को भी देखा जाता है कि वो कितना काबिल है। या फिर क्या होता है, कोई इंसान मशहूर हो जाता है, कोई काम कर कर फेमस हो जाता है, तो उसके पास लोग जाते हैं Interview लेने के लिए, बैठकर बातें करते हैं, कुछ सवाल पूछते हैं कि आप इतना फेमस कैसे हुए, आप पीछे की जर्नी कैसी रही, हिस्ट्री उनकी जानने की कोशिश करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, Interview कहलाता है। मतलब सामने वाले व्यक्ति के बारे में बातचीत के दौरान या फिर चंद सवालों के दौरान उसके काबिलियत और तरक्की के बारे में जानना क्या कहलाता है, Interview कहलाता है। तो ये भी चैप्टर Interview है। किससे Interview लिया जा रहा है, तो Bedi से interview लिया जा रहा है। ये जो Bedi है इनका पूरा नाम है Rajendra singh bedi, ठीक है। और इस चैप्टर के जो राइटर हैं, मुसन्निफ़ हैं, वो खुद Rajendrasingh bedi ही हैं। मतलब इनका खुद Interview हो रहा है और अपने Interview को खुद ये लिख भी दिए हैं इस चैप्टर में, इसीलिए मुसन्निफ़ कौन है, Rajendra singh bedi. अब ज़रा इनके बारे में समझ लेते हैं, फिर Interview की तरफ चलेंगे कि कैसे कैसे Interview इनसे लिया गया और कौन कौन सा सवाल पूछा गया और कौन लोग इनका क्या लिए, Interview लिए, ठीक है। राजेंद्र सिंह की पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुआ था 1 सितंबर 1915 ईस्वी को। कहाँ पर, लाहौर में। ये मशहूर अफसाना निगार हैं। ये अफसाना निगारी में बहुत ज़्यादा फेमस हो गए थे। मतलब इनका दूसरा स्थान था अफसाना निगारी में, कहानी को ये लिखा करते थे। अफसाना निगार मतलब कहानी को लिखने वाला। तो बहुत ज़्यादा ये दूसरे नंबर पर इनका स्थान था अफसाना निगार में, और उस वक्त के समय वो बहुत ज़्यादा फेमस थे और इसीलिए कुछ लोग आए थे उनका Interview लेने के लिए कि आप इतना फेमस कैसे हुए, पीछे की जर्नी कैसी रही, ठीक है। इनका जो पहला अफसाना है Rajendra singh bedi का, वो है महारानी का तोहफ़ा, ठीक है। पहला अफसाना, पहला कहानी और पहला अफसानवी मजमुआ है, यानी कि पहला अफसाना का किताब है, वो है दाना व दाम। पहला अफसाना यानी कि पहला कहानी महारानी का तोहफ़ा और पहला कहानी का किताब, ठीक है, दाना व दाम, ठीक है, ये याद रखना है। Rajendra singh bedi जब वो अफसाना को लिखा करते थे ना, तो ऐसे वो अफसाने में किरदारों को मतलब तराशते थे, जैसे कि पत्थर को तराश कर मूरत बनाया जाता है, बिल्कुल उसी तरह Rajendra singh bedi का मतलब एक अलग ही और बहुत ही खूबसूरत स्टाइल था, मतलब अफसाना को लिखा करते थे वो बहुत ही अलग अंदाज में, बहुत अच्छे तरीके से उसमें किरदारों को तराशते थे, कैरेक्टर को।
और ज़्यादातर इनका जो फेमस हुआ ना अफसाना, वो किरदार की वजह से, कैरेक्टर की वजह से ही फेमस हो रहा था। इनके ड्रामा का मजमूआ है, यानी कि ये ड्रामा का किताब भी लिखे, सात खेल, ठीक है। और इनका नॉवेल भी है। देखिए क्या क्या लिख दिए हैं, ड्रामा भी लिख दिए, नॉवेल भी, अफसाना तो खुद ये अफसाना निगार है ही है, कहानी लिखते ही हैं। नावल क्या है? नॉवेल एक चादर मैली सी, याद रखना है, ये इनका नॉवेल है। अब देखिए ये कुछ फिल्में भी लिखे हैं, कौन कौन सा? दस्तक, गर्म कोट, देवदास, मिर्ज़ा गालिब और मधुमती वगैरह, ये बहुत सारे फिल्में भी लिखे हैं, ठीक है। इनका जो ताल्लुक़ है Rajendra singh bedi का, इनका ताल्लुक़ ऑल इंडिया रेडियो से भी है और स्टेशन ये डायरेक्टर भी रह चुके हैं। ऑल इंडिया रेडियो में भी ये काम कर चुके हैं और स्टेशन डायरेक्टर के ओहदा पर भी ये मुलाजमत किए हैं, जॉब किए हैं। इनका जो इंतकाल हुआ है वो हुआ है ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का Rajendra singh bedi के बारे में डिटेल्स जो एग्ज़ाम में पूछता है, याद रखिएगा। ये जो पहला अफसाना है, पहला अफसानी मजमुआ, ड्रामा का मजमुआ, नाविल, ये चारों याद रखना है, इसी से क्वेश्चन पूछता है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अब चलिए समझते हैं इंटरव्यू कैसे लिया जा रहा है Rajendra singh bedi का। देखिए इंटरव्यू ले रहे हैं दो लोग, एक है इस्मत चुगताई, देखिए अजीबो गरीब नाम है कितना अच्छा, इस्मत चुगताई, और दूसरे हैं फैयाज़ रिफ़त साहब। ये दोनों लोग आए हैं Bedi के पास इंटरव्यू लेने के लिए। इस्मत चुगताई जो है ना वो एक औरत है, याद रखिएगा, और फैयाज़ साहब तो वो एक क्या है, मेल है और ये फीमेल है। ज़रा मैं बुक निकाल लेती हूँ दरख्शा का, ठीक है, और देखते हैं कैसे इंटरव्यू और कैसा कैसा सवाल ये पूछ रहे हैं Bedi साहब से। एक मिनट, हाँ स्टार्ट होता है। ज़रा Ismat Chugtai के बारे में समझ लीजिए। इस्मत जो चुगताई है ना वो एक अफसाना निगार भी है, मतलब ये भी क्या है, एक तरीके का अफसाना निगार है। Bedi साहब तो खुद एक अफसाना निगार है, बहुत फेमस, लेकिन ये भी अफसाना निगार है और क्योंकि ये एक अफसाना निगार है, कहानी लिखती हैं, तो ये अच्छे तरीके से इंटरव्यू Bedi से ले सकती हैं। इसीलिए क्योंकि अफसाना निगार का इंटरव्यू दूसरा अफसाना निगार ना बहुत अच्छे तरीके से लेगा। अब एक अफसाना निगार का इंटरव्यू कोई कपड़ा बेचने वाला लेगा तो कैसे अच्छा से ले पाएगा, नहीं ना। तो यहाँ पर इस्मत चुगताई जो है ये खुद अफसाना निगार भी है और नावल निगार भी है, यानी कि ये नावल भी लिखा करती हैं, नावल। और उसके बाद Fayyaj rifat साहब जो हैं वो वो भी इनका जो ताल्लुक़ है ना, इनका भी इन क्या नाम है, ऑल इंडिया रेडियो से है, मतलब ये भी ऑल इंडिया रेडियो में काम कर चुके हैं और ये भी स्टेशन डायरेक्टर रह चुके हैं, ठीक है। तो इनका और इनका दोनों का काम एक ही है, याद रख लीजिए। Fayyaj rifat साहब सबसे पहले यही बोल रहे हैं कि Bedi साहब, Rajendra singh bedi को, कि आप भी ऑल इंडिया रेडियो में काम कर चुके हैं, आप भी स्टेशन डायरेक्टर रहे हैं। हम लोग जो है ना, हम लोग भी ऑल इंडिया रेडियो से ही आए हैं। और इसके अलावा ऑल इंडिया रेडियो में काम करने के अलावा, स्टेशन डायरेक्टर रहने के अलावा आपका एक अलग ही मर्तबा है, जो कि आप इतने बड़े अफसाना निगार हैं, आपका बहुत ज़्यादा अफसाना मशहूर है, मतलब आपका बहुत बड़ा कद है इसके अलावा, ठीक है। फिर देखिए आगे क्या बोल रहे हैं फैयाज़ साहब, एक ज़माने से जी चाहता था कि आपसे बैठकर बातें करें, कुछ पूछे आपसे अफसाना के बारे में, कहानी के बारे में, ज़िंदगी के बारे में। इस्मत आपा आपसे ज़्यादा आसानी से बात कर पाएंगी। मतलब बोल रहे हैं Fayyaj rifat साहब, ज़्यादातर जो क्वेश्चन है ना वो इस्मत आपा पूछेंगी। कौन बोल रहे हैं? Fayyaj rifat साहब, क्योंकि एक अफसाना निगार दूसरे अफसाना निगार का बहुत ही अच्छा से इंटरव्यू ले सकता है, ठीक है। तो फिर Bedi साहब यानी कि Rajendra singh bedi बोलते हैं, ठीक है इस्मत आपा आप शुरू करेंगी और मैं जवाब दूंगा। मतलब Bedi साहब जो है ना वो इस्मत आपा से बोल रहे हैं, ठीक है आप सवाल पूछना स्टार्ट कीजिए, मैं जवाब दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहला सवाल जो इस्मत आप Ismat Chugtai जो है वो पूछती हैं, एक बार की बात है कोई इंसान मेरे पास आया था और उसने मुझसे कहा कि Rajendra singh bedi की ज़ुबान के बारे में आपका क्या ख्याल है। मतलब वो इंसान मुझसे पूछा कि आप Rajendra singh bedi के बारे में आप क्या ख्याल रखती हैं, आप क्या सोचती हैं। तो Ismat Chugtai उस इंसान से बोली कि बहुत कम कम छोटे छोटे जुमलों का, सेंटेंस का यूज़ करते हैं, लेकिन बहुत कुछ वो बोल जाते हैं। तो फिर इस पर Bedi यानी कि Rajendrasingh bedi साहब बोले, यह आपकी नवाजिश है, शुरू में खामी थी, उससे मैंने आहिस्ता आहिस्ता ठीक किया है। मतलब ये बोल रहे हैं ये आपका क्या है, फ़र्ज़ है, मतलब ये आपकी तरफदारी है जो आप मेरी तरफदारी की, लेकिन मैं शुरू में बहुत ज़्यादा गलतियाँ किया करता था, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता ठीक कर लिया हूँ, ठीक है। फिर Ismat Chugtai कहती हैं, मैं समझती हूँ वह कोई खामी नहीं थी। ये क्या बोल रही है Ismat Chugtai कि मैं समझती हूँ कि जो पहले आप गलतियाँ किया करते थे वो कोई गलतियाँ नहीं थी। फिर Bedi बोलते हैं, इन दिनों मेरे उर्दू काफ़ी अच्छी है और मैं समझता हूँ इसमें कोई खामी नहीं निकाल सकता। Bedi बोल रहे हैं अब कि इन इन दिनों, कुछ दिनों में मेरा क्या हो गया है, उर्दू बहुत स्ट्रांग हो गया है, मेरा उर्दू काफ़ी अच्छा हो गया है और मैं समझता हूँ अब मेरे उर्दू में कोई खामी, कोई गलतियाँ नहीं निकाल सकता, ठीक है। फिर फैयाज़ बोलते हैं, Fayyaj rifat साहब, अच्छा Bedi साहब, मैं समझता हूँ लाहौर में जब आप पोस्ट ऑफिस में काम करते थे उस ज़माने में ही आपने पहला अफसाना लिखा, तो वो अफसाना लिखने की तहरीक आपको कैसे मिली और वो अफसाना कौन सा था और वह कहाँ शाये हुआ। मतलब Fayyaj rifat साहब पूछ रहे हैं Bedi से कि अच्छा Bedi साहब, आप जो लाहौर में पोस्ट ऑफिस में काम करते थे उस ज़माने में आपने एक सबसे पहला अफसाना लिखा, उस अफसाना का क्या नाम था? तो Bedi साहब बोलते हैं क्या, देखिए वो अफसाना था महारानी का तोहफ़ा। तोहफ़ा वह वाजी हुआ, यानी कि वह मतलब लॉस्ट, गुम हो गया, ठीक है, खो गया। और उस साल का वो जो अफसाना था महारानी का तोहफ़ा, उस साल का सबसे बेहतरीन और सबसे मशहूर अफसाना था जो कि खो गया मुझसे। फिर फैयाज़ साहब बोलते हैं Bedi से, Rajendra Singh bedi से, मैं समझता हूँ Bedi साहब, अफसाने में जो ज़ुबान होती है वह आराइशी ज़ुबान नहीं होनी चाहिए, वह तो उस कैरेक्टर की ज़ुबान होनी चाहिए। मतलब फैयाज़ साहब का कहना है कि मैं समझता हूँ Bedi साहब, अफसाना में जो ज़ुबान होती है, जो भाषा होती है, वो आराइशी ज़ुबान नहीं होनी चाहिए, मतलब सजावटी ज़ुबान नहीं होना चाहिए, सजा वजा कर नहीं लिखना चाहिए, वो उस कैरेक्टर का ज़ुबान होना चाहिए जो कैरेक्टर उसमें है। इनका कहने का मतलब ये है कि अगर कोई दूध बेचने वाला है तो दूध बेचने वाले से अगर आप लोग जाकर पूछेंगे कि आपका क्या नाम है, तो वो अपनी ज़ुबान में आंसर देगा। वो हिंदी जानता है तो वो बोलेगा मेरा नाम फलाना है, ढिकाना है, ठीक है। अब उस दूध वाले से बोल दिया जाएगा नहीं तुमको फ़ारसी में बोलना है या फिर तुमको अरबी में बोलना है, तो वो बोल पाएगा? नहीं बोल पाएगा। उसी तरह ये बोल रहे हैं Fayyaj rifat साहब, अफसाना में क्या कीजिए, अफसाना में उतना टफ हार्ड उर्दू लफ्ज़ नहीं यूज़ कीजिए जो कि कैरेक्टर को बोलने ही ना आए। तो इसमें क्या बोल रहे हैं Bedi साहब, किसी के अफसाने पर अगर राय देनी हो तो मैं तो कहता हूँ कि अफसाना बहुत अच्छा है, बहुत ग्रेट है, और ज़ुबान ज़ुबान तो सुनते सुनते मैं आजिज़ आ गया हूँ, पक चुका हूँ। देखिए मैं जो ज़ुबान को बोलता हूँ, जो मुझे अच्छा लगता है वो लफ्ज़, उसी लफ्ज़ का मैं अफसाना में यूज़ करता हूँ। बस Bedi साहब सिंपल सा आंसर दे दिए हैं, ठीक है। फिर Fayyaj rifat साहब पूछते हैं Bedi से कि अच्छा Bedi साहब, मैं आपके अफसाना में जो नोट किया हूँ उसमें मैं देखता हूँ कि आप सबसे ज़्यादा अपने अफसाने में हिंदू मैथोलॉजी यानी कि हिंदू किरदार को रखते हैं, इसके पीछे का क्या वजह है, ठीक है। तो इसके बाद Bedi साहब जवाब देते हैं कि वजह यह है कि हमारे जितने भी अफसाना निगार हैं वो अपने अफसाने में, उर्दू अफसाना निगार है, वो अपने अफसाने में सिर्फ मुस्लिम कैरेक्टर को रखते हैं, मुस्लिम किरदार को रखते हैं, ठीक है, और कोई मतलब हिंदू किरदार को नहीं रखता। और मैंने सोचा पूरे हिंदुस्तान में इतने सारे हिंदू हैं तो उन हिंदू का नाम अगर लिया जाए तो कोई हर्ज नहीं है, और इसीलिए मैं क्या किया, हिंदू किरदार को अपने अफसाने में शामिल कर लिया। और ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ हिंदू किरदारों को अपने अफसाने में शामिल किया हूँ, मैं मुस्लिम, मेरा बहुत सारा ऐसा अफसाना है जिसमें मैं मुस्लिम किरदारों को भी रखा हूँ और उसको शामिल किया हूँ, ठीक है। फिर अब Ismat Chugtai पूछती है, इस्मत आपा, तुमने एक कहानी लिखी थी, बहुत खूबसूरत कहानी थी कि एक लड़की कहीं जाती है और उसके पीछे एक, पीछे पीछे एक बुढ़ा जाता है, मतलब उसका पीछा करता है। वो लड़की बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है और उस लड़की को लगता है कि ये बुढ़ा कौन मेरे पीछे पड़ गया है, लेकिन उसको ये नहीं मालूम रहता है कि वो अपने बेटे का पैगाम उसके पास लेकर आया रहता है। तो फिर Bedi साहब क्या बोलते हैं, हाँ वो बेटे का पैगाम लाता है, लेकिन वह लड़की उसको क्या करती है, उसकी बुढ़े के बात को नहीं समझती है, उसके हर बात का जवाब जली कटी देती है और उस चली जाती है वहाँ से। फिर उस लड़की के लिए एक रिश्ता आता है और उस लड़की का वहाँ शादी हो जाता है, वो अपने ससुराल में जाती है और ससुराल में वही वही जो बुढ़ा है वो बोलता है उस बेटी मतलब उस लड़की से कि तुम बहुत खूबसूरत थी, तंदुरुस्त हो ना, ठीक ठाक हो ना, जीती रहो। तो वो लड़की जब मुंह उठा कर देखी तो देखी तो अरे ये तो वही बुढ़ा है, ठीक है। तो मतलब Bedi साहब ये कहानी को पूरा कर दिए। Fayyaj rifat साहब फिर पूछ रहे हैं, क्या सवाल पूछ रहे हैं? Bedi साहब आप फिल्मों के साथ वाबस्ता रहे हैं और उसमें आपका अपना तजर्बा भी काफ़ी है। दस्तक, गर्म कोट, देवदास, मिर्ज़ा गालिब और मधुमती, क्या है ये सारी आपकी खूबसूरत फिल्में बनाई गई हैं, तो आपका क्या ख्याल है? तो फिर Bedi साहब जो है, Rajendra singh bedi, वो जवाब देते हैं कि बेजा है, फिल्मी दुनिया जो है वो अदबी दुनिया नहीं होती, तजारती दुनिया होती है, ठीक है, और इसीलिए मैं उस पर तजारती दुनिया का तजर्बा नहीं चाहता। मतलब बोल रहे हैं Bedi साहब कि जो फिल्मी दुनिया होती है वो अदबी दुनिया नहीं होती, वो तजारती दुनिया होती है, बिजनेस वाली दुनिया होती है, वहाँ पर बिजनेस किया जाता है। मतलब जो फिल्म है वो एक तरीके का बिजनेस है, ठीक है, और मैं बिजनेस करना नहीं चाहता, मैं अदब की दुनिया में रहना चाहता हूँ। फिर Ismat Chugtai सवाल करती हैं Rajendra singh bedi से कि हम लोग बम्बई में रहते हैं ना, बम्बई में लोग फिल्मों में ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं। हाँ, तो Bedi साहब क्या बोलते हैं कि आपका कहना दुरुस्त है, बम्बई का बाज़ार ही फिल्मी है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग फिल्म देखने में दिलचस्पी रखते हैं वहाँ। और मेरे भी कहानी पर क्या लिखा गया है, फिल्म बनाया गया है, लेकिन महबूब जैसा डायरेक्टर कहाँ, एक महबूब थे जो डायरेक्टर थे वो फिल्म बनाते थे, उनके जैसा डायरेक्टर कहाँ, याकूब जैसा कैरेक्टर कहाँ। और पहले कहानी पर फिल्म बनती थी, अब तो कैरेक्टर और किरदार के मुताबिक कहानी लिखने वाले बम्बई के बाज़ारों में भी मिल जा रहे हैं, ठीक है। फिर Fayyaj rifat साहब Bedi से पूछते हैं कि आपके जो ड्रामा का मजमुआ है, ड्रामा का किताब है सात खेल, वो क्यों नहीं इतना फेमस हुआ, आपका ड्रामा क्यों नहीं फेमस हुआ, मशहूर क्यों नहीं हुआ? तो Bedi साहब देखिए क्या बोलते हैं कि जो हम लोगों का ड्रामा होता है ना, वो उसकी लंबाई का हम लोग ख्याल नहीं रखते। कोई दो तीन घंटा का ड्रामा बना देते हैं और कोई दस पंद्रह मिनट का, मतलब कंपेयर कर कर, मतलब ऐसे नहीं बनाते कि बीस तीस मिनट का हो जाए आधे या फिर बीस पच्चीस मिनट के में ख़त्म हो जाए ड्रामा। हम लोग या तो दो तीन चार घंटे का बना देते हैं या फिर दस पंद्रह मिनट का बना देते हैं, और इसी वजह से हम लोगों का जो ड्रामा है वो क्या हो गया, फेल हो गया, मतलब मशहूर नहीं हुआ। फिर अब इस्मत आपा पूछती हैं, Ismat Chugtai पूछती हैं, यानी वह ड्रामे स्टेज नहीं किए जा सकते, मतलब वो ड्रामों को स्टेज पर नहीं दिखाया जा सकता। तो फिर क्या बोलते हैं Bedi साहब, जी हाँ ड्रामे में बहुत उम्दा है लेकिन स्टेज नहीं किए जा सकते। मतलब Bedi साहब बोल रहे हैं कि हाँ बिल्कुल ड्रामा तो बहुत उम्दा है लेकिन उसका स्टेज नहीं किया जा सकता, स्टेज पर नहीं उतारा जा सकता, क्योंकि दो तीन चार घंटे का ड्रामा कौन स्टेज पर दिखाएगा, है कि नहीं।
फिर इस्मत आपा पूछती हैं, इस्मत चुगताई, हमारे हमारे यहाँ जिलानी बानो का नावल ऐवान गज़ल बहुत अच्छा है। मतलब एक जिलानी बानो है जो क्या लिखती है, नावल लिखा करती हैं, उनका एक नावल है ऐवान गज़ल, वो बहुत ही अच्छा है। तो फिर Bedi साहब क्या बोलते हैं, पाकिस्तानी मुसन्निफ़ों के नावल की तरफ ज़्यादा तवज्जो है, मैंने भी एक छोटा सा नावल लिखा है, एक चादर मैली सी, बस वह लिख कर बैठ गया। मतलब Bedi साहब बोल रहे हैं कि पाकिस्तानी जो मुसन्निफ़ है, राइटर हैं, वो नावल पर ज़्यादा तवज्जो देते हैं, ज़्यादा ध्यान देते हैं, और मैंने भी तो एक छोटा सा नावल लिखा है, एक चादर मैली सी, और उसके बाद लिख कर मैं बैठ गया। कौन बोल रहा है? Bedi साहब बोल रहे हैं। अब फिर फैयाज़ साहब क्या सवाल कर रहे हैं कि आप अपने ज़िंदगी के बारे में लाहौर की कुछ यादें दोहरा दीजिए ताकि हमें आपकी पूरी ज़िंदगी का क्या हो जाए, तजर्बा हो जाए, ठीक है, पूरी आपकी ज़िंदगी सामने आ जाए। मतलब अब ये Bedi साहब जो है अपनी ज़िंदगी के बारे में बताने लगे, क्योंकि फैयाज़ साहब पूछ ही रहे हैं ज़िंदगी के बारे में। तो बोल रहे हैं भाई सबसे पहला तो मेरा एक दोस्त था उपेंद्र नाथ, उसकी बीवी का इंतकाल हो गया, तो वो ज़्यादातर मेरे ही घर में पड़ा रहता था। और फिर मैं अपने घर में कृष्ण की, कृष्ण चंद है कोई, वो कहानी लिखा करते थे, तो मैं उसकी क्या करता था, कहानियों को पढ़ता था और बहुत ज़्यादा उनसे मोटिवेट होता था। नतीजा यह हुआ कि रास्ते में कोई भी आदमी जाता था तो मैं पूछता था कि आप कृष्णचंद्र हैं, आप कृष्णचंद हैं, आप कृष्णचंद हैं, ठीक है। फिर उनको वो कहाँ चले गए, पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी गया तो पता चला कि वहाँ एक कैरियर रिसाला है और वहाँ उसके एडिटर जो है वो कृष्णचंद्र हैं। तो फिर वहाँ गए Bedi साहब और उन उन्होंने जाकर बोला कि आप कृष्णचंद्र हैं, तो वह कहने लगे तुम Bedi हो। तो मतलब यहाँ का एक्साइटमेंट, मतलब कृष्णचंद्र भी Bedi को जानते थे और Bedi तो खुद कृष्ण कृष्णचंद्र को ढूंढ ही रहे थे, और फिर वो दोनों क्या हो गए, गले मिल गए। फैयाज़ साहब बोलते हैं अब ख़त्म हो गया गुफ्तगू, कन्वर्सेशन ख़त्म हो गया, हम लोग Interview जो लेना था वो ले लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप हमें इतना समय दिए और हमारे सवालों का जवाब दिए, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का ये Interview ख़त्म होता है। ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। मुख्तसर तरीन सवालात से स्टार्ट है, यानी कि अति लघु उत्तरीय से। सबसे पहला सवाल है, Interview लेने वालों के नाम बताइए। तो Interview कौन कौन ले रहा है, तो Ismat Chugtai और Fayyaj rifat, तो ये दोनों लिख देना है। दूसरा सवाल है, किसका Interview लिया गया है, तो Rajendra Singh bedi का Interview लिया गया है। तीसरा सवाल है, Rajendra Singh bedi किस शहर में पैदा हुए, तो Rajendrasingh bedi लाहौर में पैदा हुए। Bedi के पहले अफसाना का क्या नाम है, तो पहला अफसाना का नाम है महारानी का तोहफ़ा, ठीक है। पांचवा सवाल है, Bedi की मौत कब हुई, मतलब उनका इंतकाल कब हुआ, तो वो हुआ ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को, ठीक है। अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Rajendra Singh bedi की तारीख़ पैदाइश क्या है, मतलब वो किस तारीख़ को पैदा हुए, तो एक सितंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को, ठीक है।
दूसरा सवाल है, Bedi ने किन किन दफातर में काम किया? तो वो ऑल इंडिया रेडियो से में भी काम किया था और स्टेशन डायरेक्टर के ओहदा पर भी रख रह चुके थे और उसके अलावा वो अफसाना निगारी भी किए थे। ये आप अपने पांच जुमले पांच सेंटेंस में लिखना है, ठीक है, तो खुद से लिखेंगे लोग आप लोग। तीन नंबर सवाल है, Bedi लाहौर के किस महकमा में काम करते थे? तो ये भी मैं बता चुकी हूँ, आप लोग खुद से लिखेंगे पाँच सेंटेंस में। चार नंबर सवाल है, इस्मत आपा की शख्सियत पर पांच जुमले लिखिए। Ismat Chugtai Ke bare me आप लोगों को लिखना है पांच सेंटेंस में। वैसे कोई दिक्कत नहीं है, नहीं लिख पा रहे हैं तो मैं क्वेश्चन आंसर का वीडियो आप लोगों के लिए लाऊंगी, पहले आप लोग चैप्टर को पढ़िए धीरे धीरे, ठीक है। पाँच नंबर, Bedi और कृष्णचंद्र में पहली मुलाकात कहाँ हुई? ठीक है, तो Bedi, Rajendra singh bedi और कृष्णचंद्र की मुलाकात कहाँ हुई? मैं अभी तो बताई थी ना, कहाँ पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी गया तो पता चला कि वहाँ कैरियर रिसाला में उनकी क्या हुई, मुलाकात हुई कैरियर रिसाला में, ठीक है। अब आती है बात तवील सवालात की, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। Ismat Chugtai Ke bare me दस जुमले लिखना है। Ismat Chugtai Ke bare me आप लंबा चौड़ा उनकी तारीफ़ कर दीजिएगा, उनके बारे में लिख दीजिएगा, ठीक है। दूसरा सवाल है, Rajendra singh bedi की अफसानवी मजमुआ का नाम बताएं। Rajendra singh bedi का अफसानवी मजमुआ क्या है? दाना व दाम, और इसकी तारीफ़ कर दीजिएगा दस पंद्रह जुमले में, ठीक है। तीसरा सवाल है, Bedi की अफसाना निगारी की खसूसियात पर चंद जुमले लिखिए। यानी कि Bedi जो है वो किस तरह अफसाना को लिखा करते थे, उनकी क्या खसूसियात थी, क्या फीचर्स थी, क्या विशेषता था, ये बताना है आप लोगों को Bedi के अफसाना निगारी के बारे में, ठीक है। चार नंबर सवाल है, बिहार के अहद हाजिर के चंद मुमताज़ अफसाना निगारों के नाम लिखिए। यानी कि बिहार के चंद मुमताज़ यानी कि फेमस अफसाना निगार कहानी लिखने वालों का नाम लिखना है। तो इसमें एक लिख दीजिए आप लोग शफ़ी जावेद का, दूसरा लिख दीजिएगा शौकत हयात का, तीसरा लिख दीजिएगा हुसैनुल हक का, चार नंबर लिख दीजिएगा अब्दुल समद का, ठीक है, हो, हो गया, इतना ही लिख दीजिए, चार ही तो, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, मंदरजा ज़ैल लफ्ज़ों की जमा बनाकर लिखिए। यानी कि इसका क्या बनाना है, जमा बनाना है, प्लूरल बनाना है। तो ऑलरेडी मैं बता दी हूँ उर्दू ग्रामर में जमा बनाना कैसे बनाया जाता है, आप लोग खुद से बनाएंगे। कुछ लफ्ज़ है यहाँ पर, उसका जमा बनाना है, प्लूरल बनाना है। छः नंबर सवाल है, दर्ज ज़ैल के अल्फाज की अजदाद बनाइए, यानी कि उल्टा इसका लिखना है, अजदाद उल्टा, बुलंद, हकीकत, वजूद, तल्ख, लायक, इस सब का ये क्या है, लफ्ज़ है जिसका आप लोगों को उल्टा लिखना है। सात नंबर और लास्ट सवाल है, खाली जगहों को भरिए। यहाँ पर यहाँ पर खाली जगह दी है, इसको भरना है, जैसे कि आप हिंदी में भरते हैं। इस्मत आपा, फिर डैश दिया है करेंगी, और मैं मतलब इस्मत आपा डैश करेंगी मतलब मुझसे सवाल करेंगी, इस्मत आपा मुझसे सवाल करेंगी और मैं डैश दूंगा यानी कि जवाब दूंगा। इसी तरह कर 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 आप सभी खाली जगहों को क्या कर दीजिए, भर दीजिए। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 16 यानी कि 16 कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 17 यानी कि 17 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले लीजिए फटाफट।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।